अर्ध चक्रासन इस आसन को करते समय आपके शरीर की स्थिती आधे चक्र जैसी यानी पहिये के समान गोलाकार में आ जाती है। इस आसन को करने के लिए सबसे पहले सीधे खड़े हो जाएं और अपने दोनों हाथों से अपनी कमर को सहारा दे। ध्यान रखें कि आपकी सभी उंगलियां जुड़ी हुई हो ताकि आपकी कमर को अच्छे से उसकी पकड मिल सके। अब एक गहरी सांस लेते हुए धीरे धीरे अपने सर को पीछे की योड जुकाएं। सर को इतना जुकाएं कि आपको आपकी गर्दन की मांस्पेशियों पर खिचाओ मैसूस हो। सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें। इस स्थिती में 10 से 30 सेकेंड तक विश्राम करें। अर्ध चक्रासन आपकी भीड को लचीला बनाता है। मेरू तंत्रिकाओं यानि स्पाइनल नर्व्स को मजबूती प्रदान करता है। ये आसन सांस लेने की ख्षमता को बहतर बनाता है। और सर्वाइकल स्पॉंडिलाइडिस यानि गर्दन के दर्द में भी आराम देता है। पर याद रहें। इस आसन को करते समय उच्च रक्त चाप यानि हाइपर टेंशन या हाई वीपी के रोगियों को सावधानी से जुकना चाहिए। यदि आपको चक्कर आते हों तो कृपया या आसन ना करें। दस से तीस सेकंड तक इस थिति में रहने के बाद अब एक गहरी सांस भीतर लिए। और धीरे धीरे अपनी कमर को सहारा देते हुए अपनी रीड की हड़ी को वापस सीधा करें। उसके बाद सर को सामान्य स्थिति में वापस लाते हुए धीरे धीरे सांस छोड़ें और विश्राम करें। इस आसन को नियमित रूप से करने पर आप पीट और गर्दन दर्द जैसी परिशानियों से हमेशा के लिए चुटकारा पा सकते हैं।